अगे शूप्रवातम पिर्य विद्ध्यार्तियों आजम रगुवन्स में चोथिस्वे सलोक से पध्यन करेंगे चोथिस्वे सलोक है अलम मही पाल तुवा सरमेण पर्युक्तम अप्यास्त्र मितो विर्थाशार्थ नैपादव उन मूलन सक्ति रहन सिलोच्य मुर्चिते मारुत अश्यार्थ अन्वे एह मैपाल तुवा सरमेण अलम हित्या पर्युक्तम अप्यास्त्रम विर्थाशार्थ नैपादव उन मूलन सक्ति मारुत अश्यार्थ रहन सिलोच्य मुर्चती सब्दार्थ अलम बस नैपाल हे राजन तुवारे सरमेण परिश्टम से पर्युक्तम चलाया हुआ अपी भी अस्त्रमत्यार इतर इस मेरे उपर विर्था व्यर्थ स्यात होगा नहीं पादव उन मूलन पेड़ों को खाने वाले सक्ति रखने वाले रहम बेग से प्रवत के विशे में मूर्चित काम करता है मातश्य कौन पाद इंदी अर्थे हे राजन तुम्हारा प्रियास करना व्यर्थ है इधर चलाया गया अस्त्र व्यर्थ हो जाएगा क्योंकि व्रक्षों को खारने वाले सक्ति शयुक्त हुआ युका वेग प्रव ये राजन मुझ पर बाण चलाने का प्यात्र मत करो क्योंकि इससे कोई प्रणाम नहीं निकलेगा इधियाप बाण या अन्य को अस्त्र मुझ पर चलात भी दो तो भी इससे मेरी को यहानी नहीं होगी इस परकार वास्त सर्वता विर्थ हो जाएगा आपको ध्यान होना च सिंग की उस रुक्ति से इस प्रश्टें की राजा अपने प्राक्रम से सामाने सुक्त लोगों तो नश्ट कर सकता था किन्तों दिव्य सक्ति युग सिंग के संब्ग उसका प्राक्रम भी निश्पल था अग्रिम पेत्य सुलूग केलास गोरं प्रिसं आरुरक्षो पादार पनान्नुगरं पूत प्रिष्टं अवेही माम किंकरं अश्टं मूर्थे कुम्बो धरम नाम निकुम्बमित्र अन्वेहे केलास गोरं प्रिषम आरुरुक्षो अश्ट मूर्थे पादार पनान्नुगर पूत प्रिष्टं किंकरं निकुम्बमित्रम कुम्बो धरनाम अवेही सब्धार्थे केलास प्रव्द्ष के समान सफेथ प्रिषम बेल पर आरुक्ष्ण्ने की इच्छा रखने वाले पादार्पणम नूगर को तरन रखने की करपासे जिसका पीड़ बाग पवित्र है अवेई तुम समझो माम मुझे सिंगु को किंकरम सीव पागण अश्ट मूर्ते सीव का कुम्मोदरना कुम्मोदरनाम निकुम्मगण का मित्र इन दियर्त है केलास प्रवत के समान स्वेत रंग के व्रिसव पर आरवन की इक्षा रखने वाले भगवान सीव के चरण रखे जाने की क्रपासे पवित्र पीट वाले मुझे उनका सेवक निकुक कामित तदा कुम्मोदर नाम वाला समझिये तो इस सीव के व्रिसव का रंग केलास प्रवत के तरस्य माना गया है जम इस अपने व्रिसव पर चंढना चाहते हैं दो सिंग की पीट पर पेर रख कर चंदते हैं इससे सिंग अपनी पीड को पवित्र मानता है यो कि वह ऐसे भगवान सिव की करपा समझता है इस परकार सिंग भगवान सिव का एक सेवक था वो सिव के निकुम नामक चरकामित्र था और उसका अपना नाम कुम्मोदर था परिच्ञा की मिलता है इदल मिलता है जो तक ब़ावन सिव की संवक ह्या है ऐसे शुनका राजादिलि की खिन्ता वश्य ही कमो गयों है चत्व rapid 25 देवदर पुत्र कित्यों स्कंद्ष्य मातु कोया पुर्श निष्जी न पुत्र कित्यों सक्युणू पॅइशंग है अमोन इस देवदारों को पुरह सामने पश्चे से तुम देख रहे हो देवदारों नाम प्रक्ष को पुत्रिकृत है पुत्रिक रूप में माना गया असो यह ब्रिसव दजयन सीव के द्वारा यह जो देवदारों हिम खुंब इस्तन से निकले हुए इसकंदश्य कार्थिके की मातु माता पार्वति की पहिशांदूद का अरशग्य स्वाज जानने वाला हिंदी अर्थ है सामने इस देवदारों वक्ष को देखी रहे हो दोगवान सीवने से पुत्रिकृत माना है और यह कार्थिके की माता पार्वति के स्वण घट रूपी इस्तनों से निकले छीर के सुवाद को जानता है कि यह सामने जिए यह सामने खड़ा हुगा देवदारों का वक्ष विषभ केत्व गवन् dar के द्वारा पुत्र के रूप में सुवार किया चे है अर्था भवान सीव запुत्रिके समार इसने प्रदान करते हैं इसे पार्वति पुत्र कार्थिके की थरह ही पारवति के स्वा यह देवधार वर्प्ष पार्वति की द्वारा स्वान निद्व घट से सींचे गय जलका स्वाच झानता है लोग देवधारों को प्रते दिल अबैद्लिज तनिया सुसोची से न्याने मालेडम वासु रास्त्राइच्टरुप अन्य कदाचित कटम कंडूय माने न वन्य दिपेन अल्श्यत्म उन्मत्यता अधाद्रे तनिया अशु रास्त्रे आलेडम शे न्यान्यम किवा एनं सुसोचे सब्सक्राइब कंडू या माने रगड़ते हुए कटम कपोलों को कदाचित किसी समय वन में जंगली हाती के दुवारा पुनमद छील दिया गया क्षाल को अश्य इस देवधारों की अत्तो एनम इस देवधारों को अध्र हिमाले की तनिया पुत्री सुसो दुख्यूई से न इड़म घायल जैतन इव समा असुरादेत्यों के अस्त्रों से हिंदी अर्थ किसी समय कपोल स्तल को खुजलाते हुए जंगली हाती के दुवारा इसकी चाल उखाड दिगई जिससे पार्वती को असुरों के अस्त्रों से गायल हुए सेना पतिसम के समा इसके बारें असरों को खुजलाना सुरू किया तो इसका तना च्छिल गया इस च्हिले हुए तन्य वाले देवदारे के विट्ष को देखकर परवत्पुत्ती पारवति को उतना ही दुख हुआ जितना कि देवासु संग्राम में असुरों के इस्त्रों से गाहिल हुए दिवसे नापत कार्थी के गोदेख कर वा था इससे पार्वति का अपने कार्थी की तथा इस देवदारू रख्ष के प्रति समान रूप से वास्तले प्रकट हुई है अगरिम अर्थे सुलोगे तदा प्रवत्य वण दिपानां तासार्थां असमिन्न है मत्रिकुक्षव व्यापारितै सुल विर्तां विदाये सिंगत्तम मंका अगत्तम सत्तिम्त अन्य तदा प्रवत्य वण दिपानां तरासार्थम अंका गत्तत्तम सिंगत्तम विदाये असमिन्न अध्रिकुक्षव व्यापारितै सब्दा तदा प्रवत्य तबसे ही वंदिपानां जंगली हातियों को तरासार्थम ड़ाने के इस अहम में अध्रिकुक्षव प्रवत्त की गुभा में व्यापा नियुक्त कर दिया गया सूर्वितासिव के द्वारा विधाये प्रदान करके सिंगत्तम सिंग कारुप अंक तब इसे सूल पाने बगवान सिव के द्वारा जंगली हातियों को ड्राने के लिए अंक में आयुए जंतुं से जीवन यापन करने में समर्थ सिंगत्तम प्रदान करके इस प्रवत्त की पत्यका में मुझे निप्त किया है इंदी वैट जब बगवान सिव ने हाति के देउदारों की चान को छीला हुआ पाया और पारवत्ति को इसी कान से उकातों देखा तो उन्होंने मुझे सिंग बनाकर इस प्रवत्तियों पत्यका में निप्त कर दिया जिससे कि जंगली हाति मुझे देखकर ड़ जाएं और इस देउदारों के पास भी नफटके मुझ कि वे इसके पती पारवत्ति के वासले को जानते हैं इसलिए उन्होंने कुम्मदर को सिंग बनाकर देवदार रख्षा के लिए निप्त किया निश्यत हातियों को बेवित करने के लिए सिंग ही एकमा सक्षम प्राणी होता है बगवान सीव ने अपने चर को सिंग और उप रख्षा और प्रतिश्त क्या परमिंश्वरेणैं पस्तिता सोनित पारानाम में सुर दिशे चांद्रमसी वह उत्ग युग को सिंगों प्रसमित कि सब्दार्ट तश्य उसके अलम प्रियाब एसा यह नंदनी गोब शुद्धित भूख के त्रत्रत भूख भूख भूजाने के लिए प्रत्रत बताई हो गोजन के शिव के दुआरा उपस्ता प्राप्त हुई सोने पार्णा फून का गोजन मेरा सिंखा सुर्द राहू का चंद्रमंडल में सुद्धा अम्रित के उतर है इंद्यत है सुद्धा से पीडित उस मेरी त्रत्ति के लिए प्रयाब भूखवान सिव के द्वारा जिसके यहां आने का समय नड़्दारित है एसी यह हो मेरे व्रत की रक्त में पाना के रूप में राहू के लिए चंद्रमा के अम्रित समानिया आ गई है हिंदी व्याद क्या सिव के द्वार नियुत में चुदा से पीडित था और में चुदा के सांथी के लिए स्यों ने इस बूख के यहां आने का शमय पूंदर निश्चित कर रखा था यह हो मेरी चुदा सांथ करने के लिए सरवता प्रियाप्त है वस्तों इसके रक्ष से ही मेरी भू क्या उप्वास की समाप्ति होनी है इस बूखा मेरे पास आगमन वेसा ही है जैसा की चुदा पिडित आ हो के पास चंद्रमा के अम्रित का जाना यहां सिंग की रुकती से यह स्पष्ट है कि लोखा उसके पास पहुचा अविदी का विदानता इसे को टाल ले सकता तूसरी है बी की जिस परकार राओ की चुदा चंद्रमा के अम्रित से सांत होती है कि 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 वैसे सिंग की चुदा भी उसको के रख्तका पान करके सांत हो सके ही मैं 40 है साथमिंवर्तस्वा भी हायर रच्जाम गुरू बहानन जरसिक शिश्य भक्ति संथ्य मैं यद। सक्यम्धिणमें इसन हे सथ्याम छोषे मंगैं लेख सब्याय निर्थ When we do the professor provisions लिपक्ष्ज। इस प्रकार के आप निवर तस्व वापस चले जाओ वियाय छोड़कर लज्जाम लज्जा को गुरू गुरू की बवान आपने दर्स शिश्य की भक्ति दिखलाने वाले सस्त्र से जो वस्तु आस अक्तम रक्षा संब्वन हो नहीं तत्व वस्तु ये शैकीर्ति को चुनोती चेंट करती है ऑफ इंद्य अब आप लज्जा का प्रत्या करके लोड़ जाए तुमने गुरू वसिष्ट के प्रतिश्यों चिद्वक्ति प्रत्शित करी ही दिये तो रख्ष्य वस्तु सस्त्त के द्वाल रख्षा की योग्ये नहीं वह वस्तु सस्तार योगी इसको है उसे सुनका मुनिवसिष्ट को आपकी स्ट्रूजित भक्ती भावना संद्य नहीं होगा तो समझ सब्सक्राइब को की रख्षा करने में आपने कोई लापरवाय नहीं दिखाए इदि आप कोई विचा करें किंता हो रही हो कि सस्तार होकर वी आप रख्ष्य नहीं कर सके तो आपको ध्यान आपको ध्यान रहे कि जिसके रख्या सस्त्रों से नहीं हो सकती उसकी रख्षा ना कर सकने से सस्दार है कि इसमें कुल कमी नहीं आती अता आप बिना किसी लज्जा या कि यहां से आस्रम को लोड जाईए